बॉय शब के घर पे रेड मारी थी और उसका जितना भी अच्छा अच्छा सामान था सब चुरा लिया था। अगर वो वीडियो तुमने अभी तक नहीं देखी तो जाओ देखो, किसका इंतज़ार कर रहे हो। हाँ तो हम कहा थे? हाँ तो हम सारा सामान बीस्ट बॉय शब के वर्ल्ड से चुरा के ला ही रहे थे, तभी हमारे साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो गया।
ये क्या हालत हो गई? ये कहाँ घुस गया रे मैं?
इस हादसे के बाद हमारी हेल्थ भी काफ़ी कम हो गई थी और हमारी काफ़ी हड्डियाँ भी टूट गई थी। अपनी हड्डियाँ जोड़ने के लिए मैं अपने घर पे एक्सपेरिमेंट कर रहा था, लेकिन तभी मुझे से गलती से टीएनटी एक्टिवेट हो गया और फिर उसके बाद मैंने जितना भी बीस बॉय शब का सामान चुराया था वो सब टीएनटी के धमाके में खत्म हो गया। इसलिए दोस्तों चोरी करना बहुत ही बुरा काम है। हाँ तो मैं कहा था हम्म, हाँ टीएनटी का धमाके के बाद जब मैं वापस अपने घर आया तो मैंने क्या देखा कि ऊपर से थोड़ा सा घर बच गया और नीचे का घर बम ब्लास्ट में खत्म हो गया। ऐसे कैसे हो सकता है यार? मैं काफ़ी उदास था, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूँ। <laughs> डोरेमोन, मेरा घर, मेरा सामान, डोरेमोन। पर तभी मैंने क्या देखा, चार आँख वाला एक अजीब सा इंसान। मुझे लगा कि शायद ये मेरी मदद कर सकता है, तो मैं उसके पास गया, लेकिन पर पता नहीं उसको क्या हुआ, वो मुझ पे हमला करने लगा। अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, भाई, अरे सुन भाई, अरे भाई क्या कर रहा है भाई, सुन। और फिर उसने मुझे मार दिया। मुझे समझ में आ गया था कि ऐसा काम नहीं चलेगा, मुझे एक सीक्रेट घर बनाना ही पड़ेगा जहां पर मैं इन अजीबो गरीब लोगों से सेफ रहूं। फिर मेरे दिमाग में एक बहुत अतरंगी आइडिया आया। तो आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक सीक्रेट अंडरग्राउंड विलेज। हम जमीन के अंदर एक बहुत बड़ा गांव बसाएंगे, फिर बाहर निकलने की जरूरत ही नहीं। तो चलो एक नया वर्ल्ड बनाते हैं। इसका हम नाम रखेंगे सीक्रेट घर। हम गेम मोड रखेंगे क्रिएटिव, क्योंकि इतनी औकात नहीं है यार। जब तक गेम लोड हो रहा है तुम लोग एक काम कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो और उसकी घंटी दबा सकते हो। तो आ गए हम क्रिएटिव की दुनिया में। ए गाय, तू चलेगी मेरे साथ मेरे अंडरग्राउंड विलेज पे? हैं?
अबे साले।
चल हट, कुछ ज्यादा ही भाव खा रही है। सीक्रेट विलेज बनाने के लिए पहले तो हमें बहुत बढ़िया सी जगह ढूंढना पड़ेगी। ये जगह कुछ बढ़िया लग रही है। एरिया तो अच्छा बड़ा है, लेकिन यार पहले तो हमें यहाँ का पूरी घास और फूल काटना पड़ेंगे। एक अकेला बंदा इतनी सारी घास को कैसे काटेगा यार?
अबे साले।
चलो कैसे तैसे हमने सारी घास तो साफ कर दी है। तो अपने अंडरग्राउंड रास्ता बनाने के लिए हम इधर से खुदाई चालू करते हैं। तो इधर हम लोग ये सीधी लाइन में खुदाई करते हैं, ये ऐसे, ये ऐसे और ये ऐसे। ये हमारे अंडरग्राउंड विलेज का रास्ता होने वाला है, तो हमें इसे बड़ा रखना होगा। तो हमारा अंडरग्राउंड रास्ता बनाने के लिए हमें तीन चीजों से काम लेना पड़ेगा। हाँ तो पहले अपना हो जाएगा ये स्टिकी पिस्टन, दूसरे अपने को जरूरत पड़ेगी रेड स्टोन की, और तीसरी अपने को जरूरत पड़ेगी रेड स्टोन रिपीटर की। तो पहले तो हम थोड़ी सी और जगह बनाते हैं। ऐसे गलत लग गया, हाँ अब ये सही है। ऐसे एक इधर लगाएंगे और एक इधर लगाते हैं, ये सही हो गया। अब बढ़िया, बहुत बढ़िया। पिस्टन तो अच्छे से लग गए हैं। अब हमें लगाना है रेड स्टोन रिपीटर, तो उसके लिए हमें थोड़ी सी और जगह बनाना पड़ेगी। एक इधर आएगा, एक यहाँ लगेगा और एक यहाँ लगेगा। अब हमें जरूरत पड़ेगी रेड स्टोन की, जिसकी मदद से हमें एक वायर टाइप सिस्टम बनाना पड़ेगा। हमें कुछ तो ऐसी कुछ वायरिंग करना पड़ेगी।
ऐसे ऐसे। और इस वायरिंग को हमें एक लीवर से कनेक्ट करना पड़ेगा, जिसके मदद से हम इसको बंद चालू कर पाएँगे। अब हमें एक लीवर लगाना पड़ेगा तो इसलिए हम इसको खोद के यहाँ पर एक अंदर लीवर लगाएँगे, क्योंकि एकदम सीक्रेट होना चाहिए, किसी को दिखना नहीं चाहिए। हाँ वेरी गुड एकदम सही साठ वायरिंग हो गई। अब यहाँ से हम और खोद कर अंदर जाएँगे और अपना अंडरग्राउंड विलेज बनाएँगे। तो पहले तो हम इस पूरी जगह को बिल्कुल अच्छे से छुपा देते हैं, वरना कोई भी एरा गहरा नत्थु गहरा यहाँ आया और उसने इस लीवर को खींच दिया तो उसको मालूम पड़ जाएगा कि हम यहाँ रहते हैं। तो यहाँ पर छुपाते हैं इसको, पूरा पिस्टन वगैरह भी सब छुप जाना चाहिए, कुछ भी दिखना नहीं चाहिए, किसी को मालूम नहीं पड़ना चाहिए कि अपन यहाँ रहता है। अब ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है तो एक काम करते हैं, पहले हम जाके हमारा अंडरग्राउंड विलेज बना लेते हैं, उसके बाद यहाँ आके पेड़ पौधे भी लगा देंगे ताकि पूरी तरीके से छुप जाए। तो अंडरग्राउंड विलेज बनाने के लिए पहले हमको यहाँ से अंदर से खुदाई करना पड़ेगी। ओह, नीचे दूसरे टाइप का स्टोन है, इसका मतलब हो सकता है कि नीचे एक केव हो। अगर नीचे बाई चांस केव मिल गई तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इससे हमें एक स्पेस भी मिल जाएगी और हमारा काफी टाइम भी बच जाएगा। मैं सोच रहा हूँ कि मैं अपने विलेज के लिए ऐसा कुछ अंडरग्राउंड स्टेयर सिस्टम बनाऊं जिसकी मदद से हम नीचे उतर सके। हम नीचे तो उतर जाएँगे, लेकिन एक दिक्कत है, हम ऊपर कैसे जाएँगे? हम्म, तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम बाद में यहाँ पर आके लेडर लगा देंगे। पर लेकिन यहाँ पर काफी अंधेरा हो रहा है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पर अपन एक टॉर्च लगा देते हैं, एक इधर, एक इधर, एक इधर और एक इधर। एकदम कड़क, हमारे विलेजर्स के लिए जरा सा भी अंधेरा नहीं रहने देंगे। अब हम इधर साइड से खुदाई करते हैं, थोड़ा इधर से और थोड़ा सा इधर से। ये साइड में से हमारा छोटा सा एंट्रेंस होगा। अब चलो यहाँ से ही अंदर जाने का रास्ता बनाते हैं, लेकिन उसके लिए हमें ये सब ब्लॉक्स यहाँ से हटाना पड़ेंगे। अब हम बाहर आ जाते हैं और यहाँ पर एक छोटा सा लकड़ी का डोर लगा देते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि खुदाई के वक्त पीछे से क्रीपर सेंटर हो जाए। कभी ऐसा हो गया तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। अब हम स्पीड से हाथ चलाते हैं और इस जगह को पूरा खोद डालते हैं। तो फटाफट से हम हमारा काम कंप्लीट कर लेते हैं। ओह, मुझे मॉन्स्टर्स की आवाज आ रही है, इसका मतलब कि यहाँ पर एक केव भी हो सकती है। तो ये जो जगह है ना, यहाँ पर हम हमारा घर बनाएँगे। तो एक काम करते हैं, हम इसको और लंबा कर देते हैं ताकि हम यहाँ पर अच्छे से रह सके। हम थोड़ा सा यहाँ से इसको तोड़ते हैं और थोड़ा सा हम यहाँ से तोड़ते हैं। जैसे मुझे लग रहा था कि यहाँ पर एक केव है, तो फाइनली हमें केव मिल चुकी है। ओह, ये कौन है? अरे मैं क्यों डर रहा हूँ, मैं तो क्रिएटिव मोड में हूँ यार। गाइस, इसने हमारा सीक्रेट अड्डा देख लिया है, तो पहले तो हमें इसको यहाँ से भगाना पड़ेगा। गाइस, इस पूरी जगह को हमें कवर करना पड़ेगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे विलेजर्स को कोई भी खतरा हो। इस जगह को हम पूरा अंबुजा सीमेंट की दीवार से कवर कर देते हैं ताकि यहाँ से कोई भी मॉन्स्टर आ नहीं पाए। तो ठीक है, ये जगह तो पूरी कवर कर दी है हमने। तो अब हमारे घर के लिए तो जगह बन चुकी है, पर अब हमें हमारे विलेजर्स के लिए जगह बनानी है। तो हम यहाँ से खोदना चालू करते हैं। चलो अब इधर से खोदते हैं, इधर से और इधर से। अरे यहाँ से तो आसमान दिखने लग गया। इसको भी हम अंबुजा सीमेंट से कवर कर देंगे। एकदम परफेक्ट काम हो गया। गाइस, हमने इतना तो खोद दिया है, लेकिन इतने से काम नहीं चलेगा यार। तो गाइस, वीडियो को लाइक मारो और मुझे मोटिवेट करो, और मैं मिलता हूँ तुमसे सिर्फ दो मिनट में। तो गाइस, I am back और हमने यहाँ पर एक बहुत बड़ा कमरा बना लिया है। इसी जगह पे हमारे विलेजर्स रहने वाले हैं। हम चाहते हैं कि हम हमारे विलेजर्स को एकदम फाइव स्टार वाली फैसिलिटीज दें। तो हम इस पूरी जगह पर व्हाइट कारपेट बिछाने वाले हैं। ये ऐसे, अरे ये हवा में कैसे उड़ने लग गया यार। ऐसे करके इधर थोड़ा सा इधर पूरा कवर कर देंगे इस जगह को अपन व्हाइट कारपेट से। ये जगह बहुत हार्ड बहुत हार्ड लग रही है। अब इस जगह के एंड पर हम यहाँ पर ग्लास के ब्लॉक्स लगाने वाले हैं ताकि हम हमारी विलेजर्स पे अच्छे से नजर रख सके और देख सके कि क्या हरकतें पटक रहे हैं। हमने ये डोर पहले ही लगा दिया था जहाँ से हम आना जाना करेंगे। तो अब हम यहाँ पर पूरी गिलास की दीवार खड़ी कर देते हैं। एकदम कड़क, क्या लग रहा है यार। अब हम तैयार है हमारे विलेजर्स को स्पॉन करने के लिए। हम उनको एक मुर्गी के अंडे से पैदा करेंगे। ये देखो ये देखो, क्या बात है। ये देखो, और लो और लो और लो। अरे ये छुटकू कहाँ से आ गया? अरे बस बस ज़्यादा जोश में मत आओ, वरना ये पूरी जगह विलेजर से ही भर जाएगी। यार ये सब लोगों ने वहाँ जाके भीड़ क्यों लगा दी? क्या भाई भंडारा लगाएगा इधर? चलो हटो यहाँ से।
अबे साले।
यार ये लोग तो हटने के लिए तैयार ही नहीं, अब क्या करूँ? एक काम करता हूँ, बहुत ज़बरदस्त आइडिया आया है। एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं बेड्स लगा देता हूँ। वो देखो, वो छोटू महाराज तो बाहर टहलने निकल गए। क्या बात है, ये काम कर गया। एक काम करता हूँ, सबके लिए यहाँ पर बेड लगा देता हूँ, वरना ये ऐसे ही हर जगह यहाँ पर भीड़ लगाते रहेंगे। ये जगह शायद मुझे और बड़ी करना पड़ेगी, क्योंकि मेरे विलेजर्स के लिए ये जगह बहुत छोटी पड़ रही है। तो एक काम करता हूँ, यहाँ से मैं तोड़ना चालू करता हूँ और इस जगह को पूरा प्लेन बना देता हूँ। तो गाइज मेरे साथ बोलो, वन टू एंड थ्री, एकदम परफेक्ट। ये जगह को हमने मस्त बड़ा कर दिया है। अब हमारे विलेजर्स आराम से फैल फैल के रह सकते हैं। अब मैं इनके लिए और बेड्स लगा देता हूँ। अरे नहीं नहीं, गलती हो गई। अरे नहीं यार, उस गड्ढे में नहीं जाना था। अरे यार ये विलेजर्स के बारे में परेशान हूँ, काम ही करने नहीं देते। अरे यार कैसे निकालूं इसको मैं अब? हाँ बस इसी की कमी थी। अरे यार ये तो निकल ही नहीं रहा यार, सभी एक ही जगह आके मर गए यार, क्या करूँ? अब बस मेरे दिमाग में एक ही आइडिया आ रहा है। तो गाइज हमने सारी विलेजर्स को निपटा दिया है। अब जब हमारा पूरा काम हो जाएगा ना, उसके बाद ही विलेजर्स लेके आएँगे। हम यहाँ से ये डोर भी हटा देते हैं और इसकी जगह हम एक ग्लास ब्लॉक लगा देते हैं। ये सही रहेगा। यहाँ से हम तो आसानी से निकल जाएँगे, लेकिन हमारे विलेजर्स वो तो नहीं निकल पाएँगे। अब विलेजर्स को काम धंधे पे लगाने के लिए हमें कुछ टेबल्स की जरूरत पड़ेगी। सही बताऊं, मैं माइनक्राफ्ट में क्राफ्टिंग टेबल के अलावा और किसी भी टेबल का आइडिया नहीं है कि वो क्या काम में आती है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि हमारे विलेजर्स इस पे काम करें। एकदम कड़क। अब हम तैयार हैं हमारे विलेजर्स को लाने के लिए। विलेजर्स आ जाओ। अब, अब जब मैं चाहता हूँ कि ये काम करे तो उनको सोने की लग रही है। सही में ये विलेजर्स बहुत उल्टी खोपड़ी के हैं, पर मुझे पता है इन विलेजर्स को बेड से कैसे उठाना है। बेड से उठाने की निंजा टेक्निक।
अरे भाई, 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 भाई।
साले भुक्कड़। एनीवेज हम इनको सोने देते हैं और हमारा बाकी का काम निपटा लेते हैं। तो गाइस सुबह हो गई है और हमारे विलेजर्स अपने अपने काम पे लग चुके हैं। सब बड़ा दिल लगा के काम कर। अरे काम भाग रहा इधर आ। अबे तेरे को एक बात समझ में नहीं आती क्या? अब गाइस हमारे सारे विलेजर्स प्रॉपर काम पे लग चुके हैं। अब गाइस इनकी प्रोटेक्शन के लिए हमें एक आयरन गोलम की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हमारे लिए हमारे विलेजर्स की सेफ्टी पहले नंबर पे। ये अपन ने ऐसा लगाया, एक ब्लॉक ऐसा लगाया और ये हमारा आयरन गोलम तैयार। अब हमें इनके खाने पीने की व्यवस्था करना पड़ेगी, क्योंकि यार जिंदा रहने के लिए खाने पीने की बहुत जरूरत है यार। तो उसके लिए हम यहाँ से खुदाई करना चालू करते हैं। अरे यार इनकी क्या दिक्कत है यार, मैं जहाँ भी खोदता हूँ वहां जाके घुस जाते हैं।
अबे साले।
तो गाइज हमने ये जगह पूरी खोद डाली है, तो यहाँ पर हमारे सुअर सोने वाले हैं। तो मेरे साथ बोलो वन टू एंड थ्री। यहाँ पर होने वाली है कोमड़ियां और यहाँ पर होने वाले हैं बकरे बकरियां।
चलो ये भी काम निपट गया, एकदम परफेक्ट। ओहो, इनके बीच में प्यार बढ़ रहा है, अच्छी बात है। और ये ज़ॉम्बी कहाँ से आ गया? इसकी बारह बजाना पड़ेगी और ऊपर से भी अपने को रास्ता बंद करना पड़ेगा। अब हमें एक अंदर लीवर बनाना पड़ेगा जिसकी मदद से हम हमारा अंडरग्राउंड विलेज बंद कर सके। तो थोड़ा सा मैं अपना आइंस्टीन का दिमाग लगाता हूँ। तो गाइज हमने हमारा काफी दिमाग लगा के फाइनली ये भी बना ही लिया। तो गाइज 69% ब्रेन सेल्स यूज करने के बाद एक अंडरग्राउंड सीक्रेट विलेज बना ही लिया। वाओ, कितना चहल पहल वाला गाँव बसाया है अपन ने यार। तो बस आज के लिए इतना सा ही करते हैं। अगर तुमको ये मेरा प्यारा सा विलेज पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब मारो यार, साथ में घंटी भी बजा दो और वीडियो को लाइक मार के मुझे कमेंट करो कि तुम्हें ये वीडियो कैसी लगी। तो मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में, जब तक।